मैं अनिल यादव यूपी के इलाहाबाद का रहने वाला हूँ।
बहुत बहुत स्वागत है अनिल यादव जी हमारे Dhun Music यूट्यूब चैनल पे। सबसे पहले हम ये जानना चाहेंगे कि आप यूपी इलाहाबाद के रहने वाले हैं, फिर अभी अचानक पटना में कैसे आना हुआ?
Patna में अचानक आए हैं अपने लाइफ के बारे में मतलब कि कुछ बनने के लिए आए हैं।
मतलब क्या बनना चाहते हैं आप?
मैं एक Singer बनना चाहता हूँ।
आप Singer बनना चाहते हैं, मतलब Singer बनना चाहते हैं, अभी आपका शौक ये बचपन से है Singer बन।
जी। जी बचपन से है पर कोई प्रॉब्लम की वजह से हम कर नहीं पाए थे और अब करना चाहते हैं और बहुत मतलब कि सबके दिल पे राज करना चाहते हैं, बाकी और कुछ नहीं।
अच्छा, तो फिर आप इलाहाबाद से इतनी दूरी तय करके पटना में कैसे आ गए? पटना में
क्योंकि हमें भोजपुरिया इलाका बहुत पसंद है, मतलब मतलब लगता है कि मतलब भोजपुरी वहाँ चलेंगे तो हो जाएगा मेरा काम, ऐसा लगता है।
मतलब आपको ऐसा लगता है कि भोजपुरी हमें अगर सीखना है या गाना है तो हमको भोजपुरी क्षेत्र में जाना पड़ेगा।
हाँ। जी जी।
अच्छा, तो इसलिए आपने पटना चुना।
जी।
अच्छा अनिल यादव जी, हम आपसे जानना चाहेंगे कि आप भोजपुरी में कैसे गायक, मतलब किस टाइप का गायक बनना चाहते हैं? भोजपुरी में बहुत सारे भी सुपरस्टार हैं, आप किनको अपना आदर्श मानते हैं, किनके जैसा बनना?
जी, सबसे पहले मैं खेसारी लाल यादव जी सबसे बड़ा फैन हूँ मैं उनका।
अच्छा,
और पवन भैया हैं, वो भी अच्छा गाते हैं, सब अच्छा गाते हैं, पर वो वो ज़्यादा पसंद है हमें।
मतलब आपको खेसारी जी बहुत पसंद है।
बहुत पसंद है, बहुत।
अच्छा, तो आप अभी थोड़ा देर पहले बता रहे थे कि हम खेसारी यादव जी से मिलने के लिए इलाहाबाद से आए हुए हैं।
हाँ, वहाँ पे सोचे थे कि हम मिलेंगे, पर यहाँ पे सुबह से आके मतलब कि पता कर रहे हैं तो कहीं कोई कुछ नहीं मिल रहा है, तो आपके पास आए हम। आप
तो आपको आपको ये किसने बताया कि खेसारी लाल यादव जी पटना में रहते हैं?
पटना में रहते नहीं हैं, हम सोचे थे कि वहाँ चलेंगे तो कुछ पता होगा, क्योंकि वो वैसे भी वहाँ से हम क्या करते हैं, मुंबई जाते, शायद मुंबई ना रहते, तो इसलिए हम यहाँ आए कि यहाँ से कुछ मिलेगा कि कहाँ वो रहते हैं, कैसे मिल सकते हैं, तो आपके पास आए, आपके पास से सोचे कि कुछ मिलेगा रास्ता उनसे मिलने का।
अच्छा, तो खेसारी लाल यादव जी, सबसे पहली बात यह है कि वो हमेशा कभी शूट के लिए यहाँ वहाँ व्यस्त रहते हैं, तो वो कभी मुंबई अ, पटना में उनका रहना होता नहीं है। उनका घर तो छपरा में है, सब कोई जानता है, लेकिन यहाँ पे रहते नहीं, इसलिए आपको तो उम, पता नहीं अब कब उनसे भेंट होगा। ये ऊपर वाले से हम दुआ करेंगे कि आपका अ, उनसे भेंट हो जाए, आप उनके चाहने वाले इतने नंबर वन फैन हैं। अ, अच्छा, खेसारी यादव जी आपको क्यों पसंद है?
वो अच्छे हैं और लगभग लगभग जितने भी उनके जीवन के ऊपर मतलब आधारित है, वैसे हमारे साथ भी हुआ है, और वो अच्छे लगते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं। अभी क्यों अच्छे लगते हैं नहीं जानते हम, पर बहुत अच्छे लगते हैं वो। और हमें लगता था कि हम चलेंगे तो मिल के आएंगे वहाँ से, और अगर हम यहाँ से जाएंगे तो निराश होके जाएंगे, क्योंकि ये मेरा बहुत बहुत वो है कि हम मिल के मिल के ही जाएँगे, उनसे एक बार मिलेंगे ज़रूर।
मतलब आप आपका मतलब अ, ये मतलब ख्वाहिश है कि उनसे मिलना है।
हाँ, उनसे मिल के जाएँगे। हम तो हमें तो ये ऐसा लगता है कि जब हम मिलना चाह रहे हैं तो मिलेंगे क्यों नहीं, मिलेंगे ज़रूर।
बिल्कुल, बिल्कुल, अगर आप दिल से इतना उनको मानते हैं तो वो भी मिलेंगे। बहुत अच्छे इंसान हैं और वो किसी को मना नहीं करते हैं, जहाँ तक दुनिया जानती है, गरीब लोग का भी वो सपोर्ट करते हैं। और अच्छा अनिल यादव जी, आप अ, कहीं पे Music सीखे हैं कि नहीं इलाहाबाद में?
नहीं, अभी सीखे नहीं है, 2-3 दिन क्लास किए थे, वैसे भी अपने पास हारमोनियम है, वहाँ पे प्रैक्टिस करते हैं और कुछ घर की कंडीशन नहीं ठीक थी इसलिए कुछ कर नहीं पाए, लेकिन अब हालात वो आ गया है कि अभी कर ले तो कर ले, नहीं तो अब कर नहीं पाएँगे।
परिवार वाले सपोर्ट करते हैं?
परिवार वाले माँ-बाप सपोर्ट करते हैं और बहन लोग भी करते हैं, सब हाँ, सपोर्ट करते हैं, चाहते हैं, सब चाहते हैं कि हम कुछ अच्छा करें।
मतलब आपके परिवार में सपोर्ट करते हैं, सब चाहते हैं कि आप गायक बन, मतलब आपको वो चाहते हैं आगे बढ़ाना।
हाँ, आगे बढ़ाना वो लोग चाहते हैं।
अच्छा, आपकी पढ़ाई कहाँ तक हुई है?
पढ़ाई मैंने बीए किया हूँ।
अच्छा, बीए आपने कर लिया है, तो अब आप आप अपने मंजिल की ओर बढ़ना चाहते हैं अपना।
हुँ। जी, जी।
अच्छा, अगर आप उनको आपको अगर खेसारी यादव जी से अगर सामना सामने भेंट होगा तो आप कैसा महसूस करेंगे?
बहुत बहुत अ, मतलब सबसे पहले तो हमें रोना आ जाएगा।
अच्छा,
जी, भैया से मिलके बहुत अच्छा लगेगा हमें और कुछ माँगना नहीं चाहते उनसे, बस थोड़ा-सा बात करना चाहते हैं बस।
मतलब आप उनसे सिर्फ आप उनको देखना चाहते हैं सामने से।
अ, देख देख के सामने से उनको देखना चाहते हैं कि वो रियल में कैसे हैं। पर्दे पे मैंने बहुत देखा है पर रियल में देखना चाहता हूँ।
चलिए, अभी तक तो मैंने बहुत खेसारी यादव का फ़ैन देखे, लेकिन आपके जैसे नहीं देखा कि आप उनसे मिलने के लिए इलाहाबाद से पटना उनको भाग जैसे भगवान को भक्त ढूंढते हुए इधर उधर फिरता है ना, वैसे ही आपके साथ मुझे दिख रहा है कि आप भी वैसे ही उनको देखने के लिए अ, इतने बेताब हैं।
सोचे भी हैं कि मिल के जाएँगे, अगर आपका सपोर्ट रहेगा तो।
बिल्कुल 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 बिल्कुल, मैं आपको एक ऐसे इंसान का पता बताऊंगा जो आपको खेसारी लाल यादव जी के मंजिल तक पहुंचाएंगे, और वो है पवन पांडे जी। अभी मैंने उनका एड्रेस आपको दिया, उनका नंबर भी दिया है आपको, और उनका ऑफिस के बारे में बता दिया है आपको कि वो गगन अपार्टमेंट एग्जीबिशन रोड में रहते हैं।
जी।
अगर आप उनसे जाएंगे तो पटना में एक वही आदमी है जो आपको उनसे अ, अ, मिलवा सकते हैं, और हमको उम्मीद है कि आप जाएंगे तो कुछ ना कुछ उपाय होगा।